नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. तो दोस्तों आज HP GK के 25 प्लस क्वेश्चन होंगे और इसमें Fast track revision भी होगी, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हिमाचल निर्माता डॉक्टर जसवंत सिंह परमार का जन्म कब हुआ था? तो ये हुआ था 4 अगस्त 1906 में। Question number second, Kol dam जल विद्युत परियोजना की उत्पादन क्षमता कितनी है? तो ये है 800 मेगावाट। क्वेश्चन नंबर थ्री, सूरजताल और चंद्रताल किस प्रकार की झीलें हैं? तो ये है प्राकृतिक झीलें। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है, किस स्थान पर ब्यास नदी का पानी सुरंग द्वारा सतलुज में मिलाया जाता है? तो वो है पंडोह। पंडोह कहाँ पे है? मंडी में। क्वेश्चन नंबर फाइव, रावी नदी का रावी नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो यह है बड़ा बंगाल। बड़े बंगाल से रावी नदी जो है वो निकलती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कांगड़ा के एक क्षेत्र में भयंकर भूकंप कब आया था? तो ये आया था 4 अप्रैल 1905 ईस्वी में। दोस्तों कांगड़ा के क्षेत्र में 4 अप्रैल 1905 में भूकंप आया था। क्वेश्चन नंबर सेवन, श्रीखंड पर्वत चोटी किस जिले में स्थित है? तो ये है कुल्लू में। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास दिया गया है, सिकंदरदार से कौन सा मुस्लिम शासक संबंधित है? तो यह सिकंदर लोदी। क्वेश्चन नंबर नाइन, काला टोप खजियार वन्य अभयारण्य कहां पर स्थित है? तो ये है चंबा जिले में। काला टोप खजियार वन्य अभयारण्य जो है वो चंबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास दिया गया है, रोहतांग का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है लाशों का ढेर। Question number eleven, question number eleven जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी। बारालाचा दर्रा जो कि लाहौल स्पीति में पड़ता है और इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है शिखर पर चौराहा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भूमिगत संजय जल विद्युत परियोजना का नाम क्या है? तो इसका नाम है बाबा परियोजना। संजय जल विद्युत परियोजना का नाम बाबा परियोजना भी है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो हमारे पास दिया गया है, चमेरा जल विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? तो ये है चंबा जिले में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो यह है पार्वती परियोजना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विश्व की सबसे ऊंची सड़क का क्या नाम है? तो इसका नाम है मनाली लेह सड़क। मनाली लेह सड़क जो है वो विश्व की सबसे ऊंची सड़क है और ये प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भाखड़ा बांध का निर्माण कब शुरू हुआ था? तो इसका निर्माण शुरू हुआ था एक नवंबर 1955 ईस्वी में। Question number 17, Pathankot Joginder Nagar narrow gauge rail line किस वर्ष शुरू हुई थी? तो ये हुई थी 1926 ईस्वी में। Question number 18, Shimla Kangra national highway की संख्या क्या है? तो ये है N H eighty eight, national highway अट्ठासी। शिमला और कांगड़ा जो नेशनल हाईवे है उसकी संख्या है एन एच एटी एट। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19 हमारे पास दिए गए, हिमाचल प्रदेश में नमक की खानें कहां पर स्थित हैं? तो इसका सही जवाब है मंडी में। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा मुर्गी पालन केंद्र कहां पर स्थित है? तो इसका सही जवाब है सोलन में। क्वेश्चन नंबर 21, हिमाचल प्रदेश की प्रथम विधानसभा का गठन किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था 1952 में। हिमाचल प्रदेश की प्रथम विधानसभा का जो गठन हुआ था वो उन्नीस सौ बावन में हुआ था, 1952 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ चलते हैं। हिमाचल प्रदेश की शीतकालीन राजधानी कहां पर स्थित है? तो इसका सही जवाब है सिद्धवाड़ी तपोवन, जो कि धर्मशाला में है। क्वेश्चन नंबर 23, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा मंडल कौन सा है? तो ये मंडी है। मंडी मंडल जो वो सबसे बड़ा है और इसमें 5 डिस्ट्रिक्ट आते हैं। Question number 24, Naldehra picnic resort Himachal Pradesh में किस जिले में पड़ता है? तो ये पड़ता है शिमला जिले में। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 25, हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो इसका सही जवाब है मिर्जा हमदुल्ला बेग। और दोस्तों ये प्रश्न आप लोगों के लिए, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है? ऑप्शन में है ए गोविंद सागर, सेकंड ऑप्शन आपके पास रेणुका दिया गया है। तो आप अपने आंसर कमेंट बॉक्स में बताएं और इस क्वेश्चंस को ध्यान से देखना, कंफ्यूज मत हो जाना। अब हम चलते हैं Fast track revision की तरफ। Fast track revision कर लेते हैं। फर्स्ट, हिमाचल प्रदेश की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन थी? तो वो थी श्रीमती, श्रीमती लीला सेठ। सेकंड फैक्ट की तरफ चलते हैं। हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? तो वो थे के एल मेहता। थर्ड, थर्ड की तरफ चलते हैं। हिमाचल प्रदेश के प्रथम विधानसभा सचिव कौन थे? तो वो थे श्री एन सी नंदी। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास दिया गया है हिमाचल, हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यसभा के सदस्य कौन थे? तो वो थे श्री चिरंजीवी लाल वर्मा। हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यसभा के सदस्य थे। हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग शिमला के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे lieutenant J K S, J K S Katoch. Himachal Pradesh अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड हमीरपुर के प्रथम अध्यक्ष थे श्री के सी मल्होत्रा। दोस्तों ये प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट थे। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच दिल से।